नमस्कार, मैं हूं सीमा, आप News4Nation देख रहे हैं। bihar की राजनीति में इन दिनों नीतीश कुमार चर्चा का केंद्र बने हुए हैं, इसलिए कि इस तरह की खबरें आ रही हैं कि उन्हें शायद अपोजिशन राष्ट्रपति के लिए उम्मीदवार की घोषणा कर दे। हालांकि इसको लेकर के नीतीश कुमार ने खुद ही मीडिया के सामने साफ कर दिया है कि हमारी ऐसी कोई इच्छा नहीं है, लेकिन पार्टी के जो लीडरान हैं या पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो इस बात की दुहाई दे रहे हैं कि मुख्यमंत्री में वो सारी खूबियां हैं कि वो राष्ट्रपति बन सकते हैं। हमारे साथ पार्टी के महासचिव Major Iqbal हैदर खान हैं, उनसे हम बात करते हैं और उनसे जानने का प्रयास करते हैं कि नीतीश कुमार को जो लेकर के इस तरह की बातें चल रही हैं उस पर आपकी क्या राय है, क्या लगता है कि वो दावा कर सकते हैं?
नहीं, देखिए, हमारे मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार जी जो bihar ही नहीं बल्कि पूरे देश और दुनिया में लोकप्रिय हैं, वो सिर्फ इसलिए हैं कि वो काम में यकीन रखते हैं, काम करते हैं और काम और सोशल जस्टिस के नाम पर और सामाजिक चिंतन के चलते जो सामाजिक काम हैं जैसे दहेज बंदी, शराब बंदी, इन चीज़ों पर, बाल विवाह, इन चीज़ों पर जो उनकी सोच है उसके चलते वो देश और दुनिया के लिए आइडियल हैं। और अगर विपक्ष ने जो प्रपोज़ किया है उनके नाम को, तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने तो अभी इस पर कुछ नहीं कहा है, लेकिन मुझे लगता है कि जितना वो लोकप्रिय हैं और जिस तरह का काम उन्होंने करके देश और दुनिया में bihar के नाम को स्थापित करने का काम किया है, तो जो उनके काम करने की, कार्य करने की शैली है, जो विकास करने की शैली है और जिस तरह से वो लगातार चिंतन करते हैं समाज के प्रति, तो देश का सर्वोच्च पद अगर और भी कोई होता तो उस लायक भी वो हो सकते थे और इससे कोई भी भारतीय इनकार नहीं कर सकता है अगर वो ईमानदार है देश के प्रति। तो
हाँ, हमेशा ये आवाज़ उठती रही है कि bihar से राष्ट्रपति बने हैं और बड़े बड़े लीडर पैदा हुए हैं, तो शायद ये दावेदारी मजबूत हो सकती है कि नीतीश कुमार अगर राष्ट्रपति के लिए, तो गठबंधन को फिर तोड़ना पड़ेगा, एनडीए वाले गठबंधन को, अगर अपोजिशन की तरफ से वो कैंडिडेट होते हैं तो।
ये एनडीए गठबंधन टूटेगा कि जुटेगा कि क्या होगा, ये तो बात का विषय है। लेकिन आपने राष्ट्रपति पर सवाल किया कि राष्ट्रपति वो बन सकते हैं या नहीं बन सकते हैं, तो अभी तो फ़िलहाल हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस पर उनका कोई ओपिनियन नहीं आया है और उन्होंने स्पष्ट नहीं किया है। लेकिन मैं समझता हूं कि वो देश के किसी भी पद के लिए वो योग्य हैं।
और हर लिहाज से जो उनकी कार्यशैली रही है या जो उनके कार्य करने के तरीके रहे हैं, उससे पूरे देश और दुनिया में वो लोकप्रिय हैं। इसलिए मुझे नहीं लगता है कि कहीं पर कोई दिक्कत होनी चाहिए अगर माननीय नीतीश कुमार जी का के लिए अगर प्रपोज़ल आता है और उसे वो एक्सेप्ट करते हैं तो।
अभी एक और विवाद जो है राजनीतिक तौर पर वो गहराता जा रहा है हिजाब को लेकर के। कर्नाटक में जो विवाद हुआ और शिक्षण संस्थान में इस तरह की व्यवस्था हुई कि एक दूसरे के सामने छात्र आ गए, उस पर आपकी क्या राय है? हालांकि मुख्यमंत्री ने ये कहा है कि जिसको जो पढ़ने का अधिकार है वो पहन सकते हैं, लेकिन बेगूसराय का एक मामला आया कि बैंक में एक बच्ची से ये कहा करके हिजाब हटाने के लिए कहा गया कि जब तक आप हटाएंगे नहीं तब तक पैसा नहीं दिया जाएगा।
देखिए, बेगूसराय में बैंक में बेगूसराय में हो सकता है कि किसी तरह का कोई चेहरे से नकाब लगाने या हिजाब लगाने के वजह कर कोई किसी तरह का कन्फ्यूज़न हुआ हो बैंक कर्मी को, तो वो एक अलग बात है कि उन्होंने कहा होगा कि थोड़ा हटाइए, फ़ोटो मिला लें या कुछ कर लें, ये एक अलग बात है। लेकिन वो बेगूसराय हो या कर्नाटका हो, हिजाब हो या नकाब हो, सवाल यह है कि हर धर्म को हमारे यहाँ आज़ादी है और ख़ास तौर पे हमारे bihar में, bihar के लोकप्रिय माननीय मुख्यमंत्री ने का बयान इस पर आ चुका है और हम उनको सलाम करते हुए अपने माननीय मुख्यमंत्री को सलाम करते हैं इस बात के लिए कि उन्होंने कहा है कि हर धर्म को आज़ादी है, हर मज़हब को आज़ादी है, अपने अपने धर्मों के अनुसार, अपने अपने मज़हब के अनुसार जिसको जो करना है वो अपना करे एक दायरे में। और हिजाब हो या भर लीलार चंदन हो या पगड़ी हो और कृपान हो, सबको अपने अपने धर्म के मुताबिक अपना ड्रेस पहनने की आज़ादी है। और हमारे bihar में तो ऐसा कुछ है ही नहीं। आपने माननीय मुख्यमंत्री जी, चूँकि धर्म के प्रति यहाँ पे कोई नहीं, यहाँ सिर्फ काम, काम और सिर्फ काम।
एक आखिरी सवाल, बिहारियों को लेकर के पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी ने जो बयान दिया उससे आपकी पार्टी के लोग बहुत नाराज़ हैं, इस पर क्या आपकी राय है?
देखिए, चन्नी जी हों या माननीय मुख्यमंत्री हैं, वो गैर जिम्मेदाराना बयान उनको नहीं देना चाहिए। हम इसकी कड़े शब्दों में निंदा करते हैं और उन्हें bihar के इतिहास की जानकारी नहीं है। bihar के इतिहास को देखें और उसका अध्ययन करें, शायद उन्हें जानकारी नहीं है कि गांधी जी ने इसी bihar की धरती से, चंपारण से आज़ादी की लड़ाई की शुरुआत की और उन्होंने पूरे भारत देश को आज़ादी दिलाई। ये वही bihar है जहां भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने सीवान ज़िले के जीरादेई में जन्म लिया था। ये वही bihar है जहां जो मखदूम की धरती रही है। ये वही bihar है जो भगवान महात्मा बुद्ध और भगवान जहां महावीर की धरती रही है। और इस bihar को के प्रति कुछ कहना या बिहारियों को कुछ कहना, हमको लगता है कि वो या तो उनको ज्ञान नहीं है या वो मानसिक रूप से, राजनीतिक रूप से विक्षिप्तता की अवस्था में हैं। उन्हें अपना कहीं ट्रीटमेंट कराना चाहिए और देखना चाहिए कि bihar है क्या। bihar तो ऐसा है जिसने पूरे देश और दुनिया में अमन और शांति का पैगाम दिया है। bihar ऐसा है जहां एक से एक प्रतिभाएं रोज़ देश और दुनिया में नाम कर रही हैं। इसलिए बिहारियों को कहना किसी के द्वारा भी, चन्नी जी के द्वारा हो या किसी के द्वारा हो, वो काफ़ी निंदनीय है। हम उसकी कठोर शब्दों में निंदा करते हैं।
तो आपने सुना, जनता दल यूनाइटेड के जनरल सेक्रेटरी Major Iqbal हैदर ने कहा कि नीतीश कुमार राष्ट्रपति के अलावा भी कोई दूसरा भी बड़ा पोस्ट होता तो उसके लिए बिल्कुल योग्य हैं, उनके अंदर सारी काबिलियत है। और हिजाब विवाद पर भी इन्होंने खुल करके अपनी बातें रखी। आप बने रहे News4Nation के साथ।